mptaas पोर्टल पर छात्रों के आवेदन कैसे वेरीफाई करें, आज इसे हम देखेंगे। जैसे कि हमें पता है कि पूर्व में जो छात्रों के आवेदन हम वेरीफाई करते थे तो इसके लिए ओटीपी की आवश्यकता होती थी, लेकिन वर्तमान में बिना ओटीपी के आप छात्रों के आवेदन वेरीफाई कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसकी शुरू से प्रोसेस। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको किसी भी ब्राउज़र में mptaas पोर्टल ओपन कर लेना है। पोर्टल ओपन करने के लिए एड्रेस बार में टाइप करें tribal dot M P dot G O V dot in slash M P task, इतना टाइप करके इसे सर्च कर लें। जैसे ही हम सर्च करेंगे हम जनजाति कार्य विभाग के होम पेज पर आ जाएंगे। जो पोर्टल है mptaas का, इसके होम पेज पर आ जाएंगे, जहां हमें लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए जो भी आपको यूज़र आईडी मिला है वो फिल करें, पासवर्ड फिल करें और जो कैप्चा कोड दिया है इसे सेम फिल करके आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा जो कि कुछ इस प्रकार से रहेगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि वेरीफाई और अप्रूव करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे लास्ट में ऑप्शन दिए गए हैं। आप देख सकते हैं class ninth, tenth, eleven, twelfth verification oblique approval. तो हमें वेरीफाई करने के लिए सबसे पहले तो वेरीफाई करना होगा और इसके उपरांत छात्रों के जो आवेदन है वो अप्रूव करना होगा। तो आज हम देखेंगे कि वेरीफाई कैसे करना है। तो सबसे लास्ट में जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन यहाँ पर आएंगे, एप्लीकेशन अप्रूवल और Application Verification। तो वेरीफाई करने के लिए जो सेकंड ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और हमारी शाला में जितने आवेदन छात्रों ने किए हैं वो सभी नीचे आ जाएंगे, जिन्हें हमें एक एक करके वेरीफाई करना होगा। जैसे हम स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने आवेदन आए हुए हैं वो सभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही यहाँ पर यदि ज़्यादा आवेदन है तो 100 आवेदन आप एक साथ देख सकते हैं। यहाँ पर जो एंट्री है 100 पर क्लिक कर लें, यदि 100 आवेदन है तो सभी 100 आवेदन यहाँ पर प्रदर्शित होने लगेंगे। अब एक एक करके हमें वेरीफाई करना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि छात्रों की जो प्रोफाइल आईडी है वो दी गई है, एप्लीकेशन नंबर दिया गया है, एप्लीकेशन टाइप दिया गया है, छात्र का जो नाम है और कास्ट है वो भी दी गई है, छात्र ने कब अप्लाई किया है वो डेट दी गई है, अमाउंट दिया गया है और स्टेटस दिया गया है कि पेंडिंग फॉर वेरिफिकेशन, वर्तमान में वेरिफिकेशन के लिए पेंडिंग है। और लास्ट में एक्शन का ऑप्शन दिया गया है जहां से हम छात्रों के आवेदन को वेरीफाई कर सकते हैं। अब वेरीफाई करने के लिए सिंपली जो वेरीफाई लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप विंडो ओपन होगी जहां पर छात्र की संपूर्ण डिटेल आ जाएगी। अब यहाँ पर चेक क्या करना है मुख्य रूप से, जैसे हम देखें तो यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिया गया है, क्लिक टू व्यू, इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप छात्र का जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो देख सकते हैं। साथ ही छात्र की अन्य और भी डिटेल दी गई है जिन्हें आपको बारी-बारी से एक-एक डिटेल अच्छे से चेक कर लेना है। अब स्क्रीन को हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि अन्य और भी जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाएगी।
लास्ट में आप देखेंगे कि एप्लीकेशन वेरिफिकेशन और यहाँ पर एक बॉक्स दिया गया है, जैसे हम क्लिक करते हैं तो दो ऑप्शन आते हैं, वेरीफाइड और नॉट वेरीफाइड. तो जैसे हमें वेरीफाइड करना है, अर्थात सभी जानकारी सही है, हम वेरीफाइड करना चाह रहे हैं तो पहले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, और यदि जानकारी त्रुटिपूर्ण है तब नॉट वेरीफाइड इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और बताना होगा कि किस कारण से हम छात्र का जो आवेदन है वो रिजेक्ट कर रहे हैं, नॉट वेरीफाइड कर रहे हैं। तो चूंकि जानकारी सभी सही है तो हम यहाँ पर वेरीफाइड पर क्लिक करते हैं और इसके उपरांत सबमिट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज आएगा कि you are about to verified this application, do you want to proceed. तो हमें ओके कर देना है, हम आगे प्रोसीड करना चाह रहे हैं। जैसे हमने ओके किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन स्टेटस अपडेट, अर्थात छात्र का जो आवेदन है वो वेरीफाइड हो चुका है, वेरीफाई हमने कर दिया है। अब प्रश्न आता है कि जिन छात्रों के आवेदन हमने वेरीफाई कर दिए हैं इन्हें कैसे आपको सर्च करना है, कैसे देखना है कि कितने आवेदन हमने वेरीफाई कर दिया है। तो इसके लिए आपको एकेडमिक बैच जो है वो सेलेक्ट करना होगा, तो 2022 से ही सेलेक्ट कर लें। यहाँ से आपको कक्षा सेलेक्ट कर लेना है कि किस कक्षा के छात्रों की डिटेल आप देखना चाह रहे हैं। इसके उपरांत यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस में आपको वेरीफाइड इस ऑप्शन का चयन करना होगा और अंत में सर्च पर क्लिक कर दें। यदि आप कैटेगरी वाइज देखना चाह रहे हैं तो यहाँ से आप कास्ट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम सभी छात्रों की देखना चाह रहे हैं इसलिए हम सीधे सर्च पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम सर्च पर क्लिक करते हैं तो जितने छात्रों के आवेदन हमने वेरीफाई कर चुके हैं उन सभी के नाम नीचे आ जाएंगे। तो इस प्रकार से हम वेरीफाई कर सकते हैं और वेरीफाइड छात्रों की जो सूची है इसे भी चेक कर सकते हैं। अब वेरीफाई कर देने के उपरांत छात्रों के जो आवेदन हैं इन्हें अप्रूव भी करना होगा। चूंकि वर्तमान में अप्रूव के ऑप्शन अभी ओपन नहीं हुए हैं, जैसे ही ऑप्शन ओपन होते हैं वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी जरूर दी जाएगी। ये थी mptaas पोर्टल पर छात्रों के आवेदन वेरीफाई करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।